Welcome back to our YouTube channel online education hub. और मैं पुनः स्वागत करता हूं मेरे प्रिय मित्रों का जो REET SST second level की तैयारी कर रहे हैं। आशा करता हूं कि आपकी इन दिनों में तैयारी अच्छी चल रही होगी। और आप अगर प्रश्नोत्तर पढ़ना चाहते हैं, अगर आपने ये टॉपिक पढ़ लिए हैं पूरी तरीके से, तो अगर आपको प्रश्नोत्तर पढ़ना है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़िए और इस दौरान आप एसएसटी REET level second के लिए विविध प्रश्नोत्तरी चल रही है उसका आनंद लीजिए। तो मैं सूरजमल राठौड़ आज आपके बीच लेकर आया हूं Polity के कुछ क्वेश्चन, प्रस्तावना और उद्देशिका से संबंधित। हम लगभग इससे संबंधित हमने 109 क्वेश्चन तैयार कर रखे हैं। जहां तक संभव होता है हम 70-80 क्वेश्चन आज पढ़ लेंगे, हो सकता है हम 109 क्वेश्चन को भी पढ़ लें। तो आपका सहयोग मैं इस यूट्यूब पर निरंतर चाहता रहता हूं। आपका जो मोटिवेशन है, आपकी जो प्रेरणा है, वो मुझे कमेंट बॉक्स के माध्यम से मिल जाती है। तो आप भी एक अच्छा सा कमेंट करिए और बताइए आपको ये प्रश्नोत्तरी कैसी लग रही है। तो आज हम शुरू करते हैं प्रस्तावना और उद्देशिका के विभिन्न क्वेश्चन। तो शुरू कर, करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या है कि संविधान की प्रस्तावना में भारत में निम्नलिखित में से किस रूप में घोषित किया गया था? क्या पूछा गया? संविधान की प्रस्तावना में भारत में निम्नलिखित में किस रूप में घोषित किया गया है? तो एक संप्रभुता संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य के रूप में घोषित यहाँ पर किया गया है। तो दूसरा क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को कहा गया है। भारतीय संविधान में जो भारत की प्रस्तावना है उसमें हम अभी पढ़ के आए हैं सर्वसत्ताधारी, लोकतांत्रिक, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष गणराज्य की संज्ञा यहाँ पर भारत को दी गई है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करी जाए, तीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत में संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से वह शब्द कौन सा है जिसका समावेशन संविधान बयालीसवां संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के माध्यम से किया गया। तो आपको ये पता है कि जो गरिमा शब्द है वो उन्नीस सौ छिहत्तर के माध्यम से नहीं किया गया था। बाकी जो शब्द है वो समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, निष्ठा आदि उन्नीस सौ छिहत्तर के अकॉर्डिंग किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन चार नंबर में क्या पूछा गया है, संविधान बनाते समय निम्नलिखित में से कौन सा आदर्श प्रस्तावना में शामिल नहीं किया गया था? तो संविधान का निर्माण करते समय जो समाजवादी शब्द है उसका प्रयोग यहाँ पर नहीं किया गया था, ये आपको याद रख लेना है सर। देखिए नेक्स्ट में क्या पूछा गया है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस अभिव्यक्ति का प्रयोग नहीं किया गया?
आपको यहाँ पर चार प्रकार की अभिव्यक्तियाँ दी गई है, तो कौन सी व्यक्ति का प्रयोग नहीं किया गया? तो अभी हम पढ़ के आए हैं सर्वसत्ताधारी लोकतांत्रिक, इसका प्रयोग यहाँ से किया गया, समाजवादी का प्रयोग किया गया, धर्मनिरपेक्ष का प्रयोग किया गया। तो ये जो संघीय शब्द है इसका प्रयोग यहाँ से, अभिव्यक्ति का प्रयोग यहाँ से नहीं किया गया। तो चार नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात हम करें कि निम्नलिखित में से वे दो शब्द कौन-कौन से हैं जिनका समावेशन बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान द्वारा संविधान की उद्देशिका में किया गया था। तो आपको ये बताना है बयालीसवां संविधान संशोधन है उसके दौरान समाज समाजवादी और जो धर्मनिरपेक्ष शब्द है वो बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान की उद्देशिका में किया गया है। ठीक है, इनको ये जोड़ा गया है। भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा प्रस्तावना में दो नए समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष जोड़े गए? तो बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर आपको याद रख लेना है। नेक्स्ट में भारतीय संविधान की प्रमुख प्रस्तावना है, तो भारतीय संविधान की जो प्रमुख प्रस्तावना है वो क्या है? आपको चार ऑप्शन में दिए गए हैं विचार, धर्म, आस्था, अभिव्यक्ति, और अगले ऑप्शन में आपको दिया गया है विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, आस्था और उपासना। यह जो प्रस्तावना में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में आपको दिया गया है। संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना को किसने प्रस्तावित प्रस्तावित किया? तो ये आपको पता ही है, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना को प्रस्तावित किया। भारतीय संविधान का हृदय है, भारतीय संविधान का जो हृदय है वो प्रस्तावना है। लेकिन हृदय और आत्मा अगर आपसे पूछी जाए तो वो आपका कौन है? हृदय उपचारों का है। आपसे ये पूछा जाए हृदय और आत्मा, हृदय और आत्मा की अगर बात करी जाए तो यहाँ पर भारतीय संविधान का हृदय और आत्मा कौन है, वो प्रस्तावना यहाँ से मिल जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात अगर हम करें, भारतीय संविधान के निर्माताओं के मन और आदर्श की झलक मिलती है, तो भारतीय संविधान के निर्माताओं और मन के आदर्शों की झलक यहाँ से आपका प्रस्तावना में आपको मिल जाती है। धर्मनिरपेक्ष का क्या अर्थ है? धर्मनिरपेक्ष का आपको भारतीय संविधान के अकॉर्डिंग अर्थ बताना है। तो धर्मनिरपेक्ष का तात्पर्य यहाँ पर सभी धर्मों का महत्व स्वीकार कर लेना है, ये अर्थ यहाँ से बन जाता है। भारतीय संविधान एक धर्मनिरपेक्ष देश है, भारत सॉरी भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है। इसका तात्पर्य क्या है? यहाँ पर यह है कि यहाँ उसका आ, कोई राज्य धर्म, कोई राज्य कोई राज्य स्तर पर धर्म नहीं है। ठीक है, ये बात हमें मिलती है। यहाँ पर राज्य स्तर पर उसका कोई धर्म नहीं है, लेकिन जो हमारा भारत है वो सभी धर्मों को मानता है। इस तरीके से हमारे भारत के बारे में संविधान में कहा गया। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान सभा की योजना के आधार पर गठित की गई है। तो कैबिनेट मिशन योजना है वो भारतीय संविधान सभा की योजना के आधार पर गठित की गई। 1936 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन में संविधान सभा के गठन की मांग की गई। कांग्रेस का यह अधिवेशन कहाँ आयोजित हुआ था? तो फैजपुर जो अधिवेशन है वो 1936 में राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन हुआ था, वहाँ पर भारतीय संविधान की मांग को उठाया गया था। भारतीय संविधान सभा के प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष हैं आपको पता ही है, अंबेडकर जी थे, और अस्थायी अध्यक्ष आपको अगर पूछ लिया जाए तो सच्चिदानंद सिन्हा थे, ये आपको पता ही है। भारतीय संविधान सभा द्वारा कब स्वीकृत कर लिया गया? क्वेश्चन है कब स्वीकृत कर लिया गया? तो उन्नीस सौ उनचास को, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ये स्वीकृत कर लिया गया था और 26 जनवरी 1950 को इसको देश पर लागू कर दिया गया था। ये चीज़ आपको बिल्कुल याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गुरुजी कि 18 नंबर क्वेश्चन, भारत को एक संविधान देने का जो प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित किया गया वो क्या था? तो 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को एक संविधान देने का जो प्रस्ताव है वो पारित कर लिया गया था। भारतीय संविधान को अपनाया गया था संविधान सभा द्वारा, ठीक है। भारतीय संविधान सभा की संघीय समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो जवाहरलाल नेहरू देश के प्रधानमंत्री थे उस टाइम, तो वो संघीय समिति के अध्यक्ष थे। तो संविधान सभा के उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किए थे? जो उद्देश्य प्रस्ताव है वो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने प्रस्तुत किए थे। संविधान सभा के प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा की प्रारूप समिति, जिनके अध्यक्ष यहाँ पर अंबेडकर जी थे, उनके सामने प्रस्ताव रखा था। संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे। संविधान सभा के जो स्थायी अध्यक्ष चुने गए थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद उस समय देश के राष्ट्रपति थे, तो उस समय उनको स्थायी अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की स्थायी अध्यक्ष से नियुक्त किसको किया गया था? ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को नियुक्त किया गया था। ये दूसरी बैठक थी, पहली बैठक 9 दिसंबर को और अंतिम बैठक 13 दिसंबर को हुई थी। ये आपको पता ही होगा, क्वेश्चन पूछा गया ये रीट में। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो अस्थायी अध्यक्ष की मैं अभी बात कर ही चुका था, सच्चिदानंद सिन्हा अस्थायी अध्यक्ष यहाँ से थे। तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया था? इसको मैं एक बार फिर से पढ़ रहा हूँ, ये भी हम पढ़ के आए हैं। एक प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष प्रजातांत्रिक गणराज्य के रूप में यहाँ से चुना गया था। भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ क्या है कि भारत में वंशानुगत शासक नहीं है, इसलिए ये गणतंत्र है, ठीक है। भारत में जनता द्वारा जनता के लिए, जनता द्वारा जनता के लिए चुना गया जो शासन है लोकतंत्र है, क्योंकि जनता यहाँ से चुनती है, यहाँ पर कोई वंश के अनुक्रम यहाँ से शासक नहीं बनता, याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है? तो लोक कल्याण शब्द है वो भारत के संविधान की उद्देशिका में आपको नहीं मिलेगा।
समाजवादी, प्रभुत्व संपन्न, पंथ निरपेक्ष आदि शब्द आपको मिल जाएंगे। भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना प्रारंभ होती है हम भारत के लोग शब्दों से ये जो हमारी प्रस्तावना है वो शुरू होती है, ये हमने पढ़ी ही होगी। भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार हो गया था। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर पूरी रूप से तैयार हो चुका था। दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन का जो समय लगा था, दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन का जो समय लगा था, इतने दिनों में संविधान बनकर तैयार हो चुका था। छब्बीस नवंबर छब्बीस जनवरी 1950 को संविधान लागू कर दिया गया था। भारत किस वर्ष एक प्रभुत्व संपन्न प्रजातांत्रिक गणतंत्र बना? तो आपको ये बताना है 1950, यानी जिस दिन हमारा संविधान लागू हुआ था इस दिन प्रजातांत्रिक गणराज्य बना। किस तारीख को? 26 जनवरी 1950 को, जिस दिन संविधान हमारा लागू हुआ उस दिन प्रभुत्व संपन्न प्रजातांत्रिक गणराज्य बन चुका था। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द है वो सम्मिलित नहीं थे? तो आपको ये बताना है चारों शब्द है वो सम्मिलित नहीं थे, ये बाद में जोड़ दिए गए। ठीक है, कौन से संविधान संशोधन के द्वारा संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी व धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़े गए? बयालीसवां संविधान संशोधन आपको याद रखना है, इसके तहत हम जोड़ेंगे। चौवालीसवां संविधान संशोधन इसके अंतर्गत हम हटाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान सभा को लागू किया गया, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन, 1950, 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। सर मैं ये आपको बारी बारी से बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आईएमपी लगा लेना। भारत का विश्व सबसे बड़ा लिखित और सर्वाधिक व्यापक संविधान किस, सॉरी विश्व का आपको बताना है, तो भारत ऐसा देश है जिसका सबसे बड़ा भी है, लिखित भी है, सर्वाधिक व्यापक भी है। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कौन सर्वोच्च है? संसद सर्वोच्च है। भारतीय संविधान का अभिभावक किसे कहा गया है? तो भारतीय संविधान का जो अभिभावक है वो सर्वोच्च न्यायालय को कहा गया है। ठीक है, तो याद रखना आपको ये क्वेश्चन कभी आए तो भारतीय अभिभावक आपको संविधान का सर्वोच्च न्यायालय को कहा गया है। भारतीय संविधान में संघीय शब्द का आ, की जगह किस शब्द का प्रयोग किया गया? तो राज्यों का एक संघ है, भारत के लिए राज्यों का एक संघ है, ये शब्द है वो प्रयोग किया गया। लिखित संविधान की अवधारणा सर्वप्रथम कहाँ उत्पन्न हुई? फ्रांस में उत्पन्न हुई मानी जाती है। भारत भारत में सर्वोच्च माना गया। भारत में सर्वोच्च क्या माना गया है? तो संविधान को भारत में सर्वोच्च माना गया है। भारतीय संविधान में निम्न में से कौन सी व्यवस्था इंग्लैंड से ली गई है? नीति निर्देशक तत्व आपको आयरलैंड से दिए गए हैं।
संसद प्रणाली है वो आपकी इंग्लैंड से ली गई है। ठीक है, नीति निर्देशक तत्व है वो आयरलैंड से लिए गए हैं। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य है किस संविधान से लिए गए हैं? तो मौलिक कर्तव्य हैं वो आपके रूस से लिए गए हैं। ये चीज़ आपको बिल्कुल याद रखनी है। ठीक है, और मैं अभी बता रहा था आपके नीति निर्देशक तत्व है वो आपके आयरलैंड से आपको लिए गए हैं, आपको याद रखने हैं। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का विचार किस देश से लिया गया? तो अमेरिका से मौलिक अधिकार है वो लिए गए हैं, और रूस से आपके मूल कर्तव्य लिए गए हैं। और भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश से ली गई है? संशोधन प्रक्रिया है वो दक्षिणी अफ्रीका से ली गई मानी जाती है। भारत के राष्ट्रपति को आपातकालीन शक्तियों किस देश से संबंधित किस संविधान की देन? आपातकालीन शक्तियां हैं वो जर्मनी की बीमर संविधान की ही देन मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात हम करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में भारतीय संविधान के कुल कितने भाग हैं? तो भारतीय संविधान के 22 भाग है। भारत नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय संविधान के किस भाग में नीति निर्देशक तत्व है? तो हम पहले भी बात कर चुके हैं, भाग नंबर चार में नीति निर्देशक तत्व हैं। भारतीय संविधान के किस भाग में मूल अधिकारों को शामिल किया गया है? तो भारत के भाग नंबर तीन में मूल अधिकारों को यहाँ से शामिल कर लिया गया है। मूल मूल कर्तव्य है भाग नंबर चार क में मूल कर्तव्य है इक्यावन अनुच्छेद इक्यावन एक के अनुसार। ठीक है, उसके बाद में हम बात करें संविधान के किस भाग में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख यहाँ से आपको मिलता है। नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख आपको चार में मिलता है। भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? तो टोटल अनुसूचियां बारह है। वर्तमान की बात करें तो सबसे पहले जिस दिन अनुच्छेद अनु सॉरी संविधान बना था उस समय आठ अनुसूचियां आपको मिली थी। तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची को जोड़ा गया था? तो ग्यारहवीं अनुसूची को तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अंतर्गत जोड़ा गया था। चौहत्तरवें संविधान संशोधन के अंतर्गत कौन सी अनुसूची को जोड़ा गया था? तो आपको पता ही है बारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया था। भारतीय संविधान में उल्लेखित राजभाषाओं बाईस भाषाओं का जो उल्लेख है वो आठवीं अनुसूची में आपको मिल जाता है। वो कौन सी अनुसूची में? आठवीं अनुसूची में बाईस प्रादेशिक भाषाओं का उल्लेख आपको मिल जाएगा। भारतीय संविधान में उन्नीसवीं सॉरी नौवीं अनुसूची परिवर्धित हुई। भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची परिवर्तित हुई तो ये आपको बताना है जो संविधान प्रथम संशोधन हुआ था उस समय नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी।
यदि भारत संघ का एक नए राज्यों का सृजन करना हो तो भारतीय संविधान की निम्नलिखित अनुसूचियों में से किस पर संशोधन करना होगा? तो पहली अनुसूची पर संशोधन आपको कर लेना होगा। भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची दल बदल है? दल बदल दसवीं अनुसूची आपको द से दल याद रखना, द से दस आपको याद रखना है। संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान के कुल कितने अनुच्छेदों और कितनी अनुसूचियां बनाई गई थी? तो तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां बनाई गई थी। धीरे धीरे उसमें अब बढ़ोतरी हो गई है संशोधन के द्वारा। वर्तमान में भारतीय संविधान संशोधन कितने अनुच्छेद और कितनी अनुसूचियां हैं? आपका पहला ऑप्शन और चौथा ऑप्शन कट जाएगा। तो चार सौ तियालीस अनुच्छेद और बारह अनुसूचियां हैं। तीन सौ पचानवे के कुछ भाग और बना दिए गए हैं, तो कुल जो अनुच्छेद है वो चार सौ तियालीस और बारह अनुसूचियां हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिकों को मौलिक अधिकार पाँच से ग्यारह जो भाग नंबर आपको दो दिया गया है नागरिकता, उसमें आपको अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक आपको पढ़ने को मिलता है। भारतीय संविधान के कुछ अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता की बात यहाँ पर की गई, तो उन्नीस ए है वहाँ पर प्रेस की स्वतंत्रता की बात यहाँ पर की गई है। मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद शोषण के संबंधित है? तो शोषण से संबंधित आपको पता है चौबीसवां अनुच्छेद है, वो बच्चों का जो शोषण हो रहा है, जो बाल हैं उनका जो शोषण हो रहा है, वो चौबीसवां अनुच्छेद है यहाँ पर वर्णन किया गया है। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का जो उल्लेख है भाग नंबर चार है, वो छत्तीस से इक्यावनवा अनुच्छेद है वहाँ तक दिया गया है और इक्यावन क में मूल कर्तव्यों को यहाँ से जोड़ लिया गया है। संविधान के बयालीसवें संशोधन के द्वारा मौलिक कर्तव्यों को किस अनुच्छेद में जोड़ा गया? तो बयालीस के अनुसार अनुच्छेद इक्यावन ए को यहाँ पर मौलिक कर्तव्य को यहाँ से जोड़ लिया गया है। संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से लोकसभा का उत्तरदायी होता है? अनुच्छेद पचहत्तर जो है सेवेंटी फाइव, वहाँ पर मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, ये अनुच्छेद हमें पिचहत्तर में मिलता है। उसके बाद में संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? तो संविधान का जो अनुच्छेद है वहाँ पर अनुच्छेद वन वन जीरो यानी एक सौ दस दस अनुच्छेद है, वहाँ पर धन विधेयक की जो परिभाषा है वो यहाँ से दी गई है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को संविधान संशोधन का अधिकार देता है? तो अनुच्छेद यहाँ पर तीन सौ अड़सठ है, जो अनुच्छेद में संविधान संशोधन का अधिकार यहाँ से हमें दे देता है। भारतीय संविधान संशोधन के अनुच्छेद, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत है भारत सरकार का दायित्व है कि बाह्य आक्रमण एवं आंतरिक अशांति से राज्यों की रक्षा करी जाए? तो ये अनुच्छेद आपको तीन में मिल जाता, सॉरी तीन सौ बावन में आपको मिल जाता है, ऑप्शन नंबर तीन में। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का वर्णन भाग नंबर तीन में आपको मिलेगा। भारतीय नागरिकों को मौलिक अधिकारों की संख्या 12 से 35 तक है, आपको याद रखना है, और 36 से इक्यावन तक आपके नीति निर्देशक तत्व आपको मिलते हैं। 5 से 11 नागरिकता है आपको मिलता है, और एक से लेकर चार तक आपको राज्यों के नाम से संबंधित बातें मिल जाती है। बेहतरवां क्या है कि भारतीय संविधान द्वारा नागरिकों को सात मूल अधिकार प्रदान किए गए हैं, वर्तमान में उनकी संख्या कितनी है? तो कितने मौलिक अधिकार प्राप्त है? अच्छा है, उसमें संपत्ति का जो अधिकार है उसको हटा दिया गया और उसको कानूनी अधिकार है यहाँ से बना दिया गया है। भारत के संविधान में मौलिक अधिकार है, तो भारतीय संविधान में जो मौलिक अधिकार है वो बयालीसवां जो संविधान मूल संविधान का एक हिस्सा है। मौलिक अधिकारों को लागू करने की जिम्मेवारी किसकी होती है? सर्वोच्च न्यायालय और उच्च उच्च न्यायालय की अधिक यहाँ से दोनों की जिम्मेवारी यहाँ से मिलती है। हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट दोनों की यहाँ से जिम्मेदारी बन जाती है। मौलिक अधिकारों को निलंबित करने का जो अधिकार है वो किसके पास है? केवल और केवल राष्ट्रपति के पास है। हम मौलिक अधिकारों का निलंबन उनके आधार पर हम कर सकते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 का संबंध है धर्म की जो स्वतंत्रता है, उस स्वतंत्रता का संबंध अनुच्छेद 25 से आपको मिलता है। कौन मूल अधिकारों के अंतर्गत नहीं आता? तो संपत्ति का जो अधिकार है वो मूल अधिकारों के अंतर्गत नहीं आता। इसको मैंने अभी बताया आपको, ये कानून का अधिकार है, ये बना लिया गया है कानून का अधिकार, ठीक है। संपत्ति का जो अधिकार है वो अभी चलो आगे आ गया, कानूनी अधिकार ये बन चुका है। वर्ष छः वर्ष की आयु में चौदह वर्ष की आयु के बीच के सभी बच्चों को शिक्षा का अधिकार है, ये हमारा मूल अधिकार है। ये आपको यहाँ से मास्टर जी याद रख लेना है। मौलिक अधिकारों को लागू करने का के लिए जो रिट जारी की जाती है वो किसके द्वारा जारी की जाती है? उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट द्वारा ये जो रिट है, ठीक है, वो जारी की जाती है। यहाँ पर राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख बारी बारी से रिपीट हो रहा है। भाग नंबर चार में की गई है। संविधान के में कल्याणकारी राज्य का आदेश दिया गया है, तो नीति निर्देशक तत्वों में संविधान की कल्याणकारी राज्य का आदेश यहाँ से दिया गया है। नीति निर्देशक सिद्धांत है तो वाद योग्य सिद्धांत ये आपको मिल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, एक कल्याणकारी राज्य के निर्देश आदर्श वर्णित है राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में, अभी ये हम पढ़ के आए हैं, ऑप्शन नंबर एक इसका सही हो जाएगा।
समान कार्य के लिए समान वेतन भारत के संविधान में सुनिश्चित किया गया एक भारत राज्य के नीति तत्व का एक अंग है। समान कार्य के लिए समान वेतन वेतन भारत के संविधान में ये जो राज्य का जो नीति निर्देशक तत्व का सिद्धांत है, अंग है, उसके अंतर्गत ये लागू किया गया, सुनिश्चित किया गया है। भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य किस समिति की संस्तुतियों के आधार पर जोड़े गए हैं? तो स्वर्ण सिंह समिति के आधार पर हम जोड़े गए हैं। ठीक है, तो मूल कर्तव्य को उल्लेख संविधान के किस भाग व अनुच्छेद में किया गया है? तो भाग नंबर चार का अनुच्छेद इक्यावन ए में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा कितने मौलिक कर्तव्य सुनिश्चित कर लिए गए हैं? तो अब है वो यहाँ पर दस जो मौलिक कर्तव्य है वो सुनिश्चित कर लिए गए हैं। संविधान सभा की प्रथम बैठक आपको पता है, यह क्वेश्चन आया हुआ है, नौ दिसंबर को प्रथम बैठक हुई थी, द्वितीय बैठक ग्यारह दिसंबर 1946 को हुई थी और तीसरी बैठक हुई थी तेरह दिसंबर 1946 को हुई थी। ये तीनों तारीख आपको याद रखनी है, कहीं ना कहीं ये प्रश्नों में पूछी जाती है। नीति निर्देशक तत्वों तत्वों के समान नागरिकता संहिता का सुझाव सुनिश्चित करता है। तो क्या सुनिश्चित करता है, ये चीज़ हमें याद रखनी है। तो आपका जो राष्ट्रीय एकीकरण है ये सुनिश्चित कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय संविधान में धर्मनिरपेक्षता का क्या अर्थ है? कि राज्य के सभी धर्मों को मान्यता देता है, उनका अपना कोई धर्म नहीं है। ये चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल इसका राइट है, धर्मनिरपेक्षता यही तात्पर्य है। समाजवाद शब्द संशोधन द्वारा सम्मिलित किया गया बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में, आपको याद रखना है। चौवालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत हम हटाएंगे और बयालीसवें के अंतर्गत हम जोड़ लेंगे। संविधान सभा की छठी अनुसूची किस राज्य से लागू, किस राज्य पर लागू नहीं होती? तो आपका जो मणिपुर राज्य है उसके ऊपर यहाँ से लागू नहीं होती है। 96 क्वेश्चन की अगर बात करी जाए तो 96 क्वेश्चन आपका है, भारतीय संविधान के किस भाग में कल्याणकारी राज्य का वर्णन किया गया है? कल्याणकारी राज्य भाग नंबर चार नीति निर्देशक तत्वों में शामिल किया गया है, वर्णन किया गया है। भारतीय संविधान के, भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य निहित है, मूल कर्तव्य भाग नंबर चार में निहित है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात हम करें तो आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो यह, निम्नलिखित में से कौन एक भारत की संविधान सभा संवैधानिक सलाहकार थे? तो B N Rao, doctor B N Rao थे, वो संवैधानिक सलाहकार यहाँ से थे। भारतीय संविधान का बयालीसवां संविधान संशोधन किस निम्न में किस एक प्रधानमंत्री के समय में हुआ था? तो उस समय प्रधानमंत्री थे हमारे इंदिरा गांधी। इस समय क्या था? उन्नीस सौ छिहत्तर आपको याद रखना है। भारत सौ नंबर क्वेश्चन है, भारत सरकार का प्रथम लॉ ऑफिसर कौन था? विधि सचिव मंत्री ऑफिसर कौन है? तो कानून विधि सचिव अटॉर्नी जनरल था, जो भारत सरकार का प्रथम लॉ ऑफिसर है। ठीक है, भारतीय संविधान में पहला संशोधन कब हुआ? भारतीय संविधान में पहला जो संशोधन है जून उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था पहला संशोधन। भारत में द्वैध शासन का प्रारंभ जिस, जिसके द्वारा किया गया था? द्वैध शासन का प्रारंभ है भारत सरकार अधिनियम 1935 का जो द्वैध अधिनियम है उनके द्वारा यहाँ से किया गया। लक्षण जो 1935 के अधिनियम का तो है तो किंतु 1919 के अधिनियम का नहीं, वह है। तो तीन नंबर जो यहाँ से अखिल भारतीय संघ, वो 1935 का जो अधिनियम है उसका जो लक्षण है वो नहीं है। अधिकार, आपको अधिकार के बारे में, अधिकार जो कानूनी अधिकार के रूप में है तो किंतु संवैधानिक अधिकार के रूप में नहीं है, वह क्या है? तो वह आपका संपत्ति का अधिकार है, वो संवैधानिक अधिकार के रूप में नहीं है, वह अब कानूनी अधिकार बन चुका है। भारतीय संविधान का मूल कर्तव्य के विषय में जो कथन सही है वो आपको बताना है। उल्लंघन पर संविधान द्वारा सभा द्वारा दंड की व्यवस्था यहाँ पर की गई है। उल्लंघन द्वारा संविधान द्वारा दंड की व्यवस्था, मौलिक अधिकारों, मौलिक अधिकारों के समान मौलिक और क्रियान्वित करने की व्यवस्था के लेख में यहाँ पर ये चौथा ऑप्शन इसका बिल्कुल यहाँ से सही हो जाएगा। जिस मौलिक अधिकार को आपातकाल में भी समाप्त नहीं किया जा सकता वह कौन सा मौलिक अधिकार है? तो जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता को जो अधिकार है वो आपातकाल में भी समाप्त नहीं किया जा सकता है। नीति निर्देशक तत्व जिसको भारतीय संविधान में बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा मिला वह क्या था? तो पर्यावरण की रक्षा है वो इस टाइम यहाँ से मिला था। तो वह संवैधानिक संशोधन जो भारत की एक सर्वप्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक बयालीसवें संविधान सभा में संशोधन में जोड़ा गया, ये आपसे पूछा गया है। और आज की चर्चा का लास्ट क्वेश्चन मैं आपसे रूबरू हो रहा हूँ। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में बावन ए जोड़ता है, जिसके अनुसार नागरिकों को दस मूल कर्तव्य यहाँ से दिए गए हैं। ये आपका ऑप्शन बिल्कुल यहाँ से राइट हो जाएगा। तो Polity के जो हमने 109 क्वेश्चन हमने पढ़ लिए हैं। तो आशा करता हूँ कि ये 109 क्वेश्चन है। Polity से क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपको, तो ये क्वेश्चन आपको बिल्कुल आपको सहायता प्रदान करेंगे, आशा करता हूँ। और आप निरंतर मेरे साथ इस यूट्यूब चैनल पर चैनल पर बने रहें। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर आपसे रूबरू होने वाला हूँ, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद, जय भारत।